अब शांत हो जाईए, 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 यह दोनों बच्चों की दादी है, रात से ही बिलख बिलख के रो रही है, और पहली बार दादी ने ही उन दोनों लोग को घर के अदर आते है और मरता रहता है गुट-गुटका लेकिन मा और दादी यह दो वह महिला है जो रात भर से लगाता है उससे पूछो कि हमारी गलती क्या थी हमारे बच्चें की क्या गलती थी पांच हजार रुपए भी दिये तेरी बीबी की डिलीवरी होने को थी मांगे तुने चाय पिरा जोग थे आपके घर पहुंचे और दो लोग आए चलाते हैं यहां पर दुखान चलाते हैं वाल काट पर सभी बाल कट बाटे आपने कल आया दोनों आये एक बैक से था हमारी वह से बोला भावी हमारी बीवी के डिलीवरी होने को दो तिन गंटे का टाइम दिया है मेरे आइस को ले गया ऊपर अकेले काट दिया फिर ले गया मेरे आन को भी काट दिया जे बोला जे चीक जे गया छोटा वाल भीच वाला चीक कैसी आई अरे भाया क्या कर रहे हो तब ही उसका मुह ऐसे पकड़ लिया इसका इसने जो ऐसे धक्का मारा गिलास टूट गया कांच का सरापी थी बिलेट पर फिसल गया तब ही जो भाग आया उपर से बोला आरे अम्मा अरे अम्मा दादा का हाथ कार दिया हम लोग यहां से भागे हमारी बगु गई अंदर अरे मम्मी तूपर मत जाना फिर भूब उनके पीछे भी आया इनके पीछे जे नीचे मुतर आये तब तक देखाए जिए गिरिल पर जो बिलेट पड़ा है अई से टब कर रहा था इसे हम उल्म भाग गए बाहर मनें गेट बंद कर लिया बाहर का हम नहीं बाई लगा है मुला वालो अनी सुनो मुला वाले सुनो अब मुला वाले आया पर्धान आया उन्ने फुलिस को फोन किया फुलिस आई तो पकड़ गए ले उसस अब वो तो आना जाना था दोनों लोग नाई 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 उसने अपनी मजबूरी दिखाई बोला मेरी बीबी के डिलीवरी होने को है और मैं परेशान हूं दो गंटे का टाइम दिया है डॉक्टर ने वाई अगर पांच हेजार के हों तो हमें दे दू तो बस्ती की मौनला बस्ती को इसे सूदे दिये अगे बेटा दू परेशा आना है तो चाय बना रहे हैं अब दो गंटा अपने टकाट ले जब तेरी बीबी का टाइम आये फोन आये तक चला जाना जे बात थी उससे है कर दो तक एइसा ना कि शुअा पट्चों की जो कई अपश्ची ता है वो घर से दूर के वह उतुम हों थे मूंदी मुइंक अनड़ारे घर टोंटर्यग बनाते पाने ऑगा कैस्वेर के पाफ सा बच्चे उसके पास जाते वी थे बैसे नहीं जाती सैं बाल बनवान कि हमारे बच्चों की गलटी क्या तिया मेरे बच्चों से क्या दुस्मनी सी तुझood ले बच्चे मेरे इतने रवे है उसके बार मैं तesusके परवार जैसे हम आज दूब लग रहे हैं ऐसे उसका भी परवार पुलिस क्या कर रही है कि शाम तक पकड़ लेंगे उसको भागा हुआ है पकड़ के उससे पूछें कि हम लोगों से क्या गलती है क्या परेसानी थी जबकि हमने पैसे लेता था तो बच्चे देती उसे का मेरा बबात होना यह भी कहा जा रहा है कि पांच बार बच्चे उसकी साजित की बीवी प्रेग्नेंट हुई लेकिन बच्चा पहले ही मिस्केरिज हो जाता है घरपात करना पड़ता है हमारे भच्चे बोटने को हर शीद कवशर मिल जयाते सोचों पहले आप बच्चे वाले हो गयं किसी के धन से धन मिलता है अपनी मेहनत से किसी की बच्चे मार के बच्चे मिलते हैं ज押ए जब हमारे अच्छे करम करोगे ऑड़ती है चाहा धन ऊण अपने करमें ही प्रक्ति पिर्ट से योगी आजितिनात बहुती सक्त मुख्यमंत्री हैं क्या अपील करेंगी आप क्योंकि उन्होंने लगातार ये निर्देश दिया है कि अपील हमारी उसवे पूछा जाए कि हमारी गलती क्या है हमारे परवार से या मेरे दो मासूम बच्चे जो काटें उ तुझे तुने हमें परेसानी बताई, हमने तेरी परेसानी सुनी, पांचे जार रुपए दिये, तु मेरे रिस्तेदा तु था नहीं, तेरी जे थी कि हाँ भाईया तु नाई था, हमने उस बजे से तु को पांचे जार रुपए दिये, तु जो चाय ना चाय भी तो नहीं तब तक मेरे बच्चे काड़ दिये, अरे मेरे आगे रहे गाई जे करें, हमसे पूछो, अरे मेरे लाल चोड़ा वाला मेरे बास से दस मिनट ना हुए, मोला अम्मा मैं डांस करूँगा, टीबी चला दो डांस का बड़ा करया, मेरे के छूट गए दोनों के अरण दिया, एक सिस वेदाएं, और यह भाईया के जी बता, जै खोड़ किलास मेरे पीऊ से, और भाईया मैं कैजे तसलिकों मेरे पले-पलाएं चले गए, योगी से मेरी जी बादना, योगी जी मेरी मदद करो, अरे भाईया ना तो मैं बस अपना अतम अत्या करूंगी मैं तो भाईया, चारों लोग जाओंगी आपको पताना चलेगी, हम जाएंगे जरूर, टाइम निकाले कोई टाइम हो, मैं तो ड्यूटी करती हूँ, हम गाड़ी मूँ संची, पुजहानी ड्यूटी करती ही ते सम अरे घंटा लगाओगा मुस्कत नहीं लगाओगा घंटा आने जाने में इतना घंटा जाद हम तो पता ही नहीं चला हम तुझ उपर हाहा मचाई तो पता चले तो यह उस दादी का हाल है, जिसने अपनी गोद में खेले उन दो नावालिकों को दो मासूमों को गवादिया ह अब रोरोकर गोहार लगा रही है, यह योगी से गोहार लगा रही है, प्रिशासन से गोहार लगा रही है, बच्चे तो वापस नहीं आएंगे, लेकिन कुछ ऐसा करो कि जिससे इस परिवार का जीवन, जीवन भर वो एक धांडस बंदा रहे, परिवार उमीद में जिये क कि नौनेहाल तो चले गए लेकिन एक उमीद बंद जाए क्योंकि वो तस्वीर जो इस परिवार ने देखी है वो ओजल इस परिवार की आपकों से कभी नहीं होने वाले हैं और यह दर्द क्या है यह परिवारी समझ सकता है बार बार चीक-चीक कर दादी रो रही हैं चीक-च क्याम तरीके से हत्या कर दी क्यामरा परसन ईश्वर द्याल के साथ मैं माना वियादब न्यूजिर इंडिया बदाएं